Hello student, welcome to this video. आज हम देखने वाले हैं कक्षा 11वीं के छात्रों के लिए विषय जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी के छात्रों के लिए हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का video लेकर के आ चुके हैं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके इस video में कंप्लीट कराए जा रहे हैं, तो आपको video के लास्ट तक जरूर बने रहना है। सभी छात्रों को video को लाइक कर देना है और चैनल पर जो भी नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अगली video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। ये आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आपकी पूरी बायोलॉजी की बुक से निकाले गए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको video के लास्ट तक बना रहना है और सभी को अटेंड करना है, सभी याद हो जाएंगे आपको। पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है, तो जिसको भी आंसर पता है बिना देखे कॉमेंट में जरूर बताएं। तो यहाँ पे ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, संघ एनेलिडा के प्राणियों में उत्सर्जन किस संरचना द्वारा होता है? तो पैरोपोडिया, नेफ्रीडिया, क्लाई क्लाइटेलम या सिटी द्वारा। तो यहाँ पे आप देख लेंगे नेफ्रीडिया द्वारा होता है, यहाँ पे आंसर दिया गया है, तो आप इसे याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, जड़ें विकसित होती हैं तो मूलांकुर से, प्रांकुर से, प्रांकुर चोल से, बीजपत्र से। तो मूलांकुर से जड़ें विकसित होती हैं, इसे आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, तने का रूपांतरण है, तो ऑप्शन आप देखेंगे आलू, अदरक, हल्दी, तो ये सभी तने का रूपांतरण है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है आपका, पौधों की जड़ों से जल तथा खनिज लवणों का परिवहन किस ऊतक के द्वारा होता है? तो जिसको आंसर पता है जल्दी से कमेंट में नीचे बताएं, पौधों की जड़ों से जल तथा खनिज लवणों का परिवहन किस ऊतक के द्वारा होता है? Xylem, phloem, collenchyma, parenchyma. Option दिए गए हैं, जो भी राइट आंसर है कमेंट में जरूर बताएं जिसको भी पता है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर आ वाला, जाइलम ऊतक के द्वारा पौधों में जल तथा खनिज लवणों का परिवहन होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, कॉकरोच के स्वतंत्र तंत्र में कितने श्वास रंध्र पाए जाते हैं? तो दस जोड़ी श्वास रंध्र जो हैं वो कॉकरोच के स्वतंत्र तंत्र में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, केंद्रक की खोज किसने की थी? तो केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी और कोशिका की खोज यदि आपसे पूछा जाए तो रॉबर्ट हुक आप याद रखेंगे। केंद्रक की खोज के लिए आपको रॉबर्ट ब्राउन याद रखना है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने कोशिका सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो सबसे पहले स्लाइडेन व स्वान ने किया था, तो ये ऑप्शन नंबर ए वाला सही आंसर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है आपका, अंतरावस्था की किस अवस्था में डीएनए का निर्माण होता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं जीवन अवस्था, एस अवस्था, एम अवस्था, जी टू अवस्था। तो ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, जी टू अवस्था में जो है अंतरावस्था की जी टू अवस्था में डीएनए का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका विभाजन की कैरियोकाइनेसिस अवस्था में होता है, तो कोशिका केंद्रक केंद्रक का विभाजन जो है वो कोशिका विभाजन की कैरियोकाइनेसिस अवस्था में होता है, तो आप इसे याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, केल्विन चक्र का प्रथम उत्पाद है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं आपको थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल, ऑक्जेलो एसिटिक, इस प्रकार से यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाता है, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल। आगे देख लेते हैं हम यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया किस अन्य नाम से भी जानी जाती है। तो यहाँ पे आप देख लेंगे आंसर ए और बी आपके दोनों सही हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एम्बेडन मेयर पारानाथ पाथवे इस नाम से भी जानी जाती है ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया, और ई एम पी पाथवे के नाम से भी जानी जाती है। चलिए आगे देख लेते हैं, ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया में एक ग्लूकोज एक ग्लूकोज के अणु से कितने पायरुविक एसिड के अणु बनते हैं, पायरुविक अम्ल बनते हैं। तो यहाँ पे दो पायरुविक अम्ल बनते हैं ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया में एक ग्लूकोज के अणु से। अगला क्वेश्चन है आपका, मछलियों में श्वसन किस प्रक्रिया द्वारा होता है या किस संरचना द्वारा होता है। तो यहाँ पे गिल्स द्वारा मछलियों में श्वसन होता है, आपको पता ही होगा, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, इसे याद रखेंगे। अगला है, रक्त प्लाज्मा में पाई जाने वाली मुख्य प्रोटीन है, तो सभी हो जाएंगे क्योंकि फाइब्रिनोजन, नोजन और एल्बुमिन, ग्लोबिन ये सभी जो हैं वो रक्त प्लाज्मा में पाई जाने वाली प्रोटीन है, तो सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, श्वेत रक्त कणिकाओं डब्ल्यूबीसी कितने के प्रकार हैं। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, लिम्फोसाइट, न्यूट्रोसाइट, मोनोसाइट, तो ये सभी हैं जो वो डब्ल्यूबीसी के प्रकार हैं, तो आप उपरोक्त सभी इसको याद रखेंगे। तो आपको ये भी याद रख लेना है, लिम्फोसाइट, न्यूट्रोसाइट, मोनोसाइट जो है वो डब्ल्यूबीसी के प्रकार हैं। अगला है आपका, मानव वृक्क की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई है, तो वो है वृक्काणु, आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चपटी कृमियों में उत्सर्जन किस प्रक्रिया द्वारा होता है। ऑप्शन दिए गए हैं आपको, ज्वाला कोशिकाएं, मेलपीगी नलिकाएं, वृक्क और ग्रीन ग्रंथियां। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है वो ज्वाला कोशिकाओं के द्वारा उत्सर्जन होता है चपटे कृमियों में। अगला क्वेश्चन है आपका, पैरामीशियम में चलन किस संरचना द्वारा होता है। तो वो होता है आपका पक्षमाभ के द्वारा पैरामीशियम में चलन होता है, आप याद रखेंगे पक्षमाभ के द्वारा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि स्रावी ग्रंथि नहीं है। तो श्वेत ग्रंथि है जो वो स्रावी ग्रंथि नहीं है। पीयूष थायराइड, थायराइड और पीनियल ग्रंथि जो है वो स्रावी ग्रंथियां हैं, श्वेत ग्रंथि नहीं है, तो आप इसे याद रखेंगे। अगला अब हम देखेंगे यहाँ से खाली स्थान रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, तो इनके आंसर भी यहीं पर दिए गए हैं साथ में। मछलियों में श्वसन खाली स्थान के द्वारा होता है, तो गिल्स के द्वारा होता है। संघ आर्थ्रोपोडा में खाली स्थान प्रकार की सममिति पाई जाती है, तो द्विपार्श्व प्रकार की सममिति पाई जाती है। द्विबीजपत्रीय पौधों की पत्तियों में जालिकावत शिराविन्यास होता है।
रक्षक कोशिकाएं खाली स्थान में पाई जाती हैं तो रंध्र में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, केंचुए में उत्सर्जन का कार्य खाली स्थान के द्वारा होता है तो नेफ्रीडिया के द्वारा जो है उत्सर्जन का कार्य केंद्रक केंचुए में होता है, तो आप इसे याद रखेंगे। कोशिका का ऊर्जा घर खाली स्थान को कहा जाता है तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, ऊर्जा गृह कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे। बिजली घर माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का। प्रोटीन निर्माण से संबंधित कोशिका अंग का नाम लिखिए तो वो राइबोसोम होता है जिसमें प्रोटीन निर्माण होता है। सी थ्री चक्र खाल को खालिस्तान के नाम से भी जाना जाता है तो केल्विन चक्र के नाम से भी जाना जाता है सी थ्री चक्र को। ऑक्सीशोषण में एक ग्लूकोज के अणु से खालिस्तान एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है तो ऑक्सीजन ऑक्सीशोषण में एक ग्लूकोज के अणु से छत्तीस एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है, इसे आप याद रखेंगे। तो इस प्रकार से हमने कुछ इंपॉर्टेंट objectives क्वेश्चन जो आपके बायोलॉजी से कुछ इंपॉर्टेंट थे वो हमने देख लिए हैं। तो इसी प्रकार से आप अगले video के लिए वेट कीजिए ताकि और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अगला video जल्दी ही मिल सके। Thanks for watching, मिलते हैं अगले video में। इन सभी को आप जरूर तैयार कर लें ताकि आपकी परीक्षा में इनमें से कई सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएं। Thanks for watching, मिलते हैं अगले video में।